असलाम अलेकुम फ्रिंट्स वागता अपका इस यूटूब चैनल जेके स्टेडी मुटिरियल में आज की वीडियो में डिसकस करने जा रहे हैं जो स्टूड़न्स जो भी 12th पास है या भी 12th का एक्जाम दिया है एंञे बीफरमेसी का फाइम्स सम्मेट के चैंड़ करने जा रहे हैं क्योंकि अभी उसको थोड़ा टाइम है जेके बॉपी की धूरू तो बीफरमेसी में और डीफरमेसी में टोटल सीर्ज कुतनी हैं जमू में कितनी हैं, कश्मीर में कितनी हैं, गुर्मेंट कितनी सीर सें, प्राइवेट कितनी सीर सें, एंड बीफरमेसी के लिए क्या कुछ पढ़ना है, उसका सेल्बस क्या रहने वाला है, एंड जो उसका मेटीरिल है, वो आपको कहां से मिलेगा, वो कैसे प्रिपेर करना है इसका exam कब तक होगा इन career options क्या हैं after be-firmacy आप क्या कुछ कर सकते हैं या after de-firmacy आप क्या कुछ कर सकते हैं या सब चीज़ें हम यहाँ discuss करने जा रहे हैं आपने इस वीडियो को इन तक देखना है तो be-firmacy, de-firmacy दोनों का एक ही entrance exam होगा same selfless रहने वाला तो selfless वगएरा, end paper कैसे आएगा in total college वगएरा, उनकी seeds वगएरा वो मैं आपको बात में बताता हूँ पहले हम थोड़ा career options के बारे में बताते हैं क्योंकि हर students को पहले यह चीज़ बता होने चाहिए जिस चीज़ में वो जा रहा है उसमें क्या opportunities बनेंगी, future opportunities क्या है career कैसा रहेगा यह सब चीज़े पहले discuss करते हैं इन बाकी चीज़ें बाद में discuss करते हैं अगर हम career options की बात करें अगर कोई b-formacy करता है तो उससे पहले आप students को एक doubt होगा b-formacy औ b-formacy में difference क्या है देखो b-formacy यह एक आपकी degree होती है and b-formacy आपका diploma है तो b-formacy के बाद यह आपकी degree है आप वो सभी exam दे सकते हैं जो एक simple graduation वाला b-se वाला भाकी दे सकते हैं जैसा कि आप में b-formacy complete कर दी आपकी degree complete होगी आप UPSC exam दे सकते हैं आप JKS SB के graduate level exam दे सकते हैं आप SSE के exam दे सकते हैं आप सभी exams के लिए eligible हो जाएंगे जो भी graduate level exam होते हैं तो यह हुआ आपके लिए common जो बाकी students भी कर सकते हैं जो बाकी graduate होते हैं अब बात करें उससे अलग बाकी government jobs आपको कौन से मिल सकती है और नंग जाब में जो सबसे बesten जाब है वो है share drug inspector डrug inspector की जाब आपको मिल सकती है after the beefirmacy drug analyst की जाब मिल सकती है after the beefirmacy इनफर्मसिस्ट की जाब आपको मिल सकती है after the beefirmacy ये most important तीन जाब्स हैं जो आप be sigu Nay brothers के बात कर सकते हैं कि आप सब जानते हैं, recruitment कभी लेट आती है, कभी क्या होता है, कभी क्या होता है, तो recruitment के अलावा, jobs के अलावा भी आप बहुत सी जो यहां पर jobs हैं, अलग भी job कर सकते हैं, जैसा कि फर्मर बहुत सी companies होती हैं, आप उन companies में भी काम कर सकते हैं, और वहां पर भी आपको अच्छे खासे salary मिल सकती है, जैसा कि companies होती हैं, वो वहां पर medicine manufacturers करते हैं, और वहां पर आपको quality control के लिए job मिल सकती है, वहां पर quality check कर सकते हैं, वहां पर research कर सकते हैं, और बहुत सी jobs होती हैं, यहां पर पूरे इंडिया में बहुत सी companies हैं, यहां पर फर्मा की, तो आपको वहां पर job easily मिल सकती है, आप अपने business भी start कर सकते हैं, अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा है, या फिर आप governments की schemes को use करके, कोई investment करना चाहते हैं, आप अपनी company भी खोड़ सकते हैं, और आप अपनी shop भी खोड़ सकते हैं, radical shop वगएरा, किसी ऐसी जगा जहां पर आपका business बहुत अच्छे तरीके से grow हो सकता है, तो after b-firmacy आप higher education में भी जा सकते हैं, आप informa कर सकते हैं, जिसके बाद आप lecturer, professor बगएरा बन सकते हैं, जो b-firmacy या ड-firmacy के students को बढ़ाते हैं, आप यहां पर जो आपका academic है, वहां पर भी जा सकते हैं, यह main carried options हैं after b-firmacy, अब हम discuss करने जा रहे हैं, selbos बगएरा, paper कैसे आएगा, और exam कब तक होगा, college में, सीर्स कितनी हैं, यह सब भी जान दो, b-firmacy या ड-firmacy दोनों का same selbos रहने वाला है, और paper भी same रहेगा, और same date को होगा, exam के अगर हम बात करें, 19 में को आपके exam की date अभी बताई है, जेके बोपी ने, 19 में को आपको chances हैं, अब अगर आप देखें, 19 में को आपके exam हुआ, 9.25 पे अपने exam हाल पहुंचना है, और 10 बज़े आपका paper स्टार्ट हो जाएगा, 12 बज़े तक आपका paper रहेगा, अगर हम बात करें आपके selbos की, तो आपके जो selbos है, जो students physics chemistry bio वाले हैं, PCB वाले हैं, जो यहाँ पर PCM वाले students होंगे, अगर हम selbos की बात करें, आपका physics 40 marks का है, जैसा कि यहाँ पर आप selbos देख सकते हैं, यह यह चीज़े मिंचन है, तो इसका PDF फाइल में आपको WhatsApp ग्रूप और Telegram पे भी शेर कर दूँगा, इंड उसके बाद आपको chemistry वो भी 40 marks का है, यहाँ पर आपका टोटल जो paper है, वो 120 marks का आएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर आपका bio है, वो भी आपको 40 marks का आएगा, यहाँ पर आपका bio है, फिर उसके बाद आपको आजाएगा mathematics, वो भी आपको 40 marks का है, तो यहाँ पर आपका math का syllabus रहा, तो इससाब से आपने prepare करना है, जो यह चीज़ें यहाँ पर आपको mention है, तो आपको वहाँ पर, आप देखो कि क्या महीं, तो यहाँ पर 44, 160 हो जाता है, तो आपको सिर्फ तीन ही section चूज़ करना, बी फरमेसी की कश्मीर में, और वो सभी government से है, और बाकी जो आप देख सकते हैं, यह जम्मू में हैं, यह सभी private से हैं, इसमे 60, इसमे 60, इसमे 60, इसमे 60, तो यह सभी जो हैं जम्मू में हैं बाकी, और यह 60, 60 से हैं, कश्मीर के स्टूटन्स जमू में भी जा सकते हैं और जमू के स्टूटन्स कश्मीर में भी आ सकते हैं लिखा जाएगा जहां भी इन स्टूटन्स की स्लेक्शन होगी अगर हम डी फरमेसी की बात करें डी फरमेसी में यहां पर आप देख सकते हैं जमू की बहुत ज़यदा सीट से यह सब भी प्राइवेटस है, यहाँ पर जमू की बहुत ज़यदा है कश्मीर में आप देख सकते हैं, यह आप देख सकते हैं। हयात इंस्ट्यूट आफ फर्मा एजॉकेशन, यह सिक्स्टी सीट से हैं। ग्रीन वेली, कालेज अफरमेसी, यह पल्वामा में है, इसकी 60 सीट्स है, तो यह कश्मीर में हैं, बाकि जो हैं सभी जमू में हैं, बीफरमेसी की सीट्स, आपके पेपर की बात करें, OMR बेस्ट आपका पेपर आएगा, जिसमें आपको वहां पर क्या करना है, सिर्फ गोल कर हम पर 4 कोस्टन अलग से गलत हैं, तो 4 कोस्टन गलत होने के वह से आपका एक Marks माइनिस हो जाएगा, तो टोटल आपके नाइन मार्क्स बन जाएगा, इस बखिजब से आपकी Marking बएगा होगी, यह था बीफरमेसी और दीफरमेसी,